Hello friends, W S Cube Tech के इस प्रोग्रामिंग चैनल पर मैं मनीष गहलोत आपका वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, सी प्रैक्टिकल की सीरीज में आज का हमारा एम है C example to use the kbhit function, kbhit function. Okay friends, ये जो kbhit function है, this is the pre defined function that is included in conio dot h header file. Okay, अगर आपको kbhit function use करना है तो आपको conio dot h जो है console input output, console input output वो हेडर फाइल आपको जो है अपने प्रोग्राम में यहाँ पर इंक्लूड करनी पड़ेगी। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे conio dot h header file include कर रखी है, क्योंकि ये जो प्री डिफाइंड फंक्शन है ये इसमें डिफाइंड है, इस हेडर फाइल में डिफाइंड है। ठीक है, now friends, what is the purpose of this function? ठीक है, this function is use to check whether a key is pressed और नॉट। की जो है कीबोर्ड से प्रेस हुई है या नहीं हुई है, this function is use to check. Okay, whether a key is pressed or not. If key is pressed, अगर की प्रेस हुई है, ठीक है, अगर की प्रेस हुई है, then this function returns a non zero value. क्या वैल्यू रिटर्न होगी friends? Non zero value return होगी। हमें नहीं पता वो क्या रिटर्न हो सकती है, वो कोई एक नॉन जीरो वैल्यू रिटर्न होगी। ठीक है, otherwise it returns a zero. Okay, so every function returns a value. जैसे आपके आपको पता है कि हर एक फंक्शन कुछ ना कुछ वैल्यू जो है वो रिटर्न करता है। तो ये kbhit जो फंक्शन है ये क्या रिटर्न करेगा? अगर की प्रेस हुई है, if key is pressed then it returns the a non zero value. कोई भी एक नॉन जीरो वैल्यू रिटर्न यहाँ पर होगी, लेकिन अगर की प्रेस नहीं हुई है तो यहाँ पर क्या होगा, जीरो वैल्यू रिटर्न हो जाएगी। ठीक है, क्लियर। और ये फंक्शन जो है क्या चेक करने के लिए काम आता है कि आपने कोई की प्रेस की है या नहीं की है, whether a key is pressed और नॉट। ठीक है, तो फ्रेंड्स kbhit function का हम एक छोटा सा मैं आपको प्रैक्टिकल बताता हूँ। इसका यूज और इसका जो हेडर फाइल है वो मैंने आपको बता दिया है कि इसका यूज क्या है, चेक करने के लिए कि की प्रेस होती है या नहीं है। और ये बेसिकली जो है conio dot h जो हेडर फाइल है हमारी, उसके अंदर ये क्या होता है, इंक्लूड होता है। ठीक है, तो अगर आपको kbhit function use में करना है तो आपको conio dot h header file में इंक्लूड, प्रोग्राम में इंक्लूड करना पड़ेगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं यहाँ पे बनाता हूँ और kbhit function को हम समझते हैं। इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट्स को हम क्या करते हैं, कमेंट कर देते हैं और हेडर फाइल conio dot h को हमने यहाँ पर इंक्लूड कर लिया है। नॉर्मल प्रिंटफ स्कैनएफ के लिए हम जो है stdio dot h header file use में करते हैं, standard input output and console input output, that is the conio dot h. Okay, so friends यहाँ पर एक मैं do while do loop का यूज करता हूँ यहाँ पर। ठीक है, तो do while का स्कोप में हम दे देते हैं यहाँ पर। ठीक है, और प्रिंटफ स्टेटमेंट में एक छोटा सा एक स्टेटमेंट मैं यहाँ पर देता हूँ, press press any key to stop.
loop, press any key to stop the loop. Okay, आपको कीबोर्ड से कोई भी की प्रेस करनी है, ठीक है, कोई भी की आप प्रेस करेंगे तो क्या होगा, ये लूप क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। अदरवाइज ये लूप क्या होगा, इनफाइनाइट वे में चलता रहेगा, ठीक है। जैसे ही आप की प्रेस करेंगे, ठीक है, की प्रेस करेंगे तो क्या होगा, kbhit function एक नॉन जीरो वैल्यू रिटर्न करेगा। लेकिन अगर आप की प्रेस नहीं करेंगे तो ये लूप इनफाइनाइट वे में चलता जाएगा, that is return the a zero, ठीक है। सो, डू के अंदर यहाँ पर मैंने एक फ्रेंड्स प्रिंटफ में एक मैसेज यहाँ पर डाल दिया है, press any key to stop the loop, ठीक है। और वाइल लूप, ठीक है, do while का जो स्कोप है उसके बाद में यहाँ पे वाइल लूप लगाते हैं हम, और वाइल लूप के बाद में सेमी कॉलम देना कंपलसरी है because this is the part of the syntax, ठीक है। तो वाइल लूप में यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ फ्रेंड्स, kbhit function का यूज मैं कर रहा हूँ, ठीक है। तो kbhit ये मैंने यूज किया, लेकिन आप देखें यहाँ पर जो kbhit function जैसे कि मैंने आपको बताया है क्या रिटर्न करता है, एक नॉन जीरो वैल्यू रिटर्न करता है। कब? जब आप कीबोर्ड से कोई की प्रेस करते हैं, ठीक है। तो ये जो फंक्शन है, जैसे ही आप कोई आ, वैसे तो ये do while loop जो है इनफाइनाइट वे में चलता जाएगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो है जीरो कब आएगा, जब कंडीशन फॉल्स होगी, ठीक है, जब कंडीशन फॉल्स होगी तभी ये लूप क्या होगा, एग्जिट होगा। लेकिन kbhit function, ठीक है, kbhit function जैसे कि यहाँ पर नॉन जीरो वैल्यू रिटर्न करता रहेगा, ठीक है, आ, जो भी आप प्रेस करेंगे क्योंकि कंडीशन ट्रू है, ओके, तो कंडीशन को फॉल्स करने के लिए एक नॉन जीरो वैल्यू रिटर्न होगी, तो उसमें आगे अगर मैं यहाँ पे निगेशन लगा देता हूँ तो नॉन जीरो वैल्यू किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, जीरो में कन्वर्ट हो जाएगी। कब? जैसे ही आप कोई की प्रेस करेंगे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लगा दिया, निगेशन लगा दिया। यहाँ पर मैंने क्या लगा दिया फ्रेंड्स, निगेशन लगा दिया, ठीक है। निगेशन लगाने से क्या होगा, नॉन जीरो वैल्यू जो है वो जीरो में कन्वर्ट हो जाएगी, तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा और हम do while loop से बाहर आ जाएंगे। तो इसलिए मैंने यहाँ पर मैसेज में लिखा है कि press any key to stop the loop, okay. तो ये एक छोटा सा Example था, मैंने आपको समझाने की आ, कोशिश की है, जिसमें अंदर हमने kbhit function का यूज में किया है, ठीक है। अब मैं इस program को आपको एग्जीक्यूट करके दिखाता हूँ। सो फ्रेंड्स, ये लूप चल रहा है, ठीक है, इनफाइनाइट लूप तक चल रहा है ये program, ठीक है। आप देखें ये लूप चल रहा है, ओके। और अब ये लूप स्टॉप कब होगा, जब मैं कीबोर्ड से कोई की प्रेस करूंगा। अब जरूरी नहीं है कि आप पर्टिकुलर एंटर की ही प्रेस करें या स्पेस की प्रेस करें, टैब की प्रेस करें, आप कीबोर्ड से कोई भी की जो है प्रेस कर सकते हैं। तो कोई भी की अगर आप प्रेस करेंगे तो एक नॉन जीरो वैल्यू रिटर्न होगी with the help of kbhit function, but आगे हमने उसके क्या लगा दिया, निगेशन लगा दिया, तो वो जीरो हो जाएगा और कंडीशन क्या हो जाएगी, वाइल लूप में फॉल्स हो जाएगी और हम लूप से क्या हो जाएंगे, बाहर आ जाएंगे।
अदरवाइज ये लूप कैसा हो जाएगा, इनफाइनाइट चल रहा है, जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब मैं कीबोर्ड से कोई भी की प्रेस करता हूँ, जैसे मैंने देखी कीबोर्ड से कोई भी की प्रेस कर दी और देखिए लूप जो है वो क्या हो गया, एग्जिट हो गया। ठीक है, लूप एग्जिट हो गया। अब हम जो है, जो है लूप से बाहर आ गए, कंडीशन फॉल्स हो गई। ठीक है, तो this is the use of the kbhit function to check whether a key is pressed और not. की प्रेस हुई है या नहीं हुई है, ये चेक करने के लिए हम क्या यूज में लेते हैं, kbhit function का यूज में लेते हैं। That is included in conio.h header file. Okay, तो फ्रेंड्स आई होप कि इस पर्टिकुलर वीडियो से जो हमारा ये आज का टॉपिक है the use of the kbhit function in C programming language, ये आपको समझ में आया होगा। Friends thank you so much for watching this video.